Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्रांति। क्योंकि जो हर क्वेश्चन, जब कोई भी क्वेश्चन आता है, मतलब कि कोई भी आप एग्ज़ाम देते हो तो उसमें क्रांति से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सदाबहार क्रांति किससे संबंधित है? तो ये है जैव तकनीकी से। Option B is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मूक क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो वो है मोटे अनाजों के उत्पादन से। जो मोटे अनाज होते हैं उसके उत्पादन से संबंधित है मूक क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित सोना क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो वो है ऑप्शन सी यानी बांस उत्पादन से। हरित क्रांति जो है वो हरित सोना क्रांति, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे हरित क्रांति नहीं बल्कि हरित सोना क्रांति पूछा गया है, वो बांस से, बांस उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, परामनी क्रांति किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी भिंडी उत्पादन से। परामनी क्रांति जो है वो भिंडी उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा कि गोल्डन क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? गोल्डन क्रांति है आपकी ऑप्शन बी यानी चाय उत्पादन से। गोल्डन ग्रीन गोल्डन क्रांति चाय उत्पादन से संबंधित है। फिर आता है कि जो खाकी क्रांति है वो किससे संबंधित, संबंध रखती है? तो इसमें आपको जो है वो ऐसे देखना है कि खाकी लिखा है तो पुलिस सुधार से होगी, इस होगी, तो ऐसा इसमें नहीं देखना है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी चमड़ा उत्पादन से। खाकी क्रांति चमड़ा उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइट गोल्ड क्रांति किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कपास उत्पादन से। वाइट गोल्ड क्रांति कपास उत्पादन से रिलेटेड है। फिर आता है कि खाद्य श्रृंखला क्रांति जो है वो किससे संबंधित है?
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी भारतीय कृषकों की 2022 तक आमदनी को दुगना करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि गंगा क्रांति किससे संबंधित है? तो गंगा क्रांति जो है वो भ्रष्टाचार के खिलाफ जो है वो सदाचार पाने यानी पैदा करने हेतु, गंगा क्रांति भ्रष्टाचार के खिलाफ सदाचार पैदा करने हेतु इससे संबंधित है। नेक्स्ट है सनराइज सूर्योदय क्रांति किससे संबंधित है? पीछे जो नाइन्थ क्वेश्चन था इसमें एक और क्वेश्चन बनता है कि जो इसके गंगा क्रांति के जो जनक माना जाता है वो माना जाता है राजेंद्र सिंह को, राजेंद्र सिंह। और इन्हें जो है वो वाटरमैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि वाटरमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो वो राजेंद्र सिंह को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सनराइज सूर्योदय क्रांति किससे संबंधित है? तो ये है इलेक्ट्रॉनिक औद्योगिक विकास के लिए। क्या पूछा है? सनराइज सूर्योदय क्रांति जो है वो इलेक्ट्रॉनिक औद्योगिक विकास से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्लेट क्रांति या धूसर, इसको जो हम स्लेट क्रांति या धूसर भी कहते हैं और इसे हम एक ग्रे क्रांति भी कहते हैं। तो इन तीनों में से कुछ भी पूछा जा सकता है कि स्लेटी क्रांति या धूसर क्रांति या फिर ग्रे क्रांति किससे संबंधित है, तो वो है आपकी ऑप्शन बी यानी सीमेंट उत्पादन से। स्लेटी क्रांति, धूसर क्रांति और ग्रे क्रांति सीमेंट उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट है हमारे पास कि अमृत क्रांति किससे संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी नदी जोड़ो परियोजना से अमृत क्रांति संबंध रखती है। नेक्स्ट आता है गोल क्रांति किससे संबंधित है? कौन सा पूछा है? गोल क्रांति किससे संबंधित है? तो वो है ऑप्शन ए आलू क्रांति से रिलेटेड है गोल क्रांति। और भारत जो है वो चीन के बाद आलू में, मतलब कि वर्ल्ड में चीन के बाद दूसरे स्थान पर है। और भारत में सबसे ज़्यादा जो आलू है वो यूपी में उगाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है? तो वो है फल उत्पादन, option D is right answer. इसमें आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि बागवानी क्रांति या फिर ऐसा पूछा जा सकता है, जा सकता है कि सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है? फिर ऑप्शन में आपको अगर कहीं सेब या शहद दिया होगा तो वो उससे रिलेटेड भी होती है सुनहरी क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बादामी क्रांति जो है वो किससे रिलेटेड है? तो वो है ऑप्शन बी मसाला उत्पादन से। बादामी क्रांति मसाला उत्पादन से संबंधित है। फिर आता है हमारे पास कि गुलाबी क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो वो है झींगा मछली उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि भारत में जो है वो गुलाब क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है ऑप्शन ए दुर्गेश पटेल को गुलाब क्रांति के जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि भारत में गुलाबी क्रांति के जनक जो है वो किसे कहा जाता है? तो ये हो गया है। नेक्स्ट है कि लाल क्रांति जो है वो किससे रिलेटेड है? तो वो है लाल क्रांति जो है वो ऑप्शन बी यानी टमाटर से उत्पादन से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि जो है वो भारत में लाल क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है विशाल तिवारी को। किसके? लाल क्रांति के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कृष्ण क्रांति, ये काफ़ी टफ क्वेश्चन है। कृष्ण क्रांति से संबंधित जो है वो कृष्ण क्रांति किससे संबंधित है? तो वो है बायोडीजल उत्पादन से, यानी option D is right answer. Krishna Kranti biodiesel उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट आता है हमारा पीली क्रांति किससे संबंधित है? तो वो है ऑप्शन सी यानी तिलहन उत्पादन से जो वो पीली क्रांति रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा रजत क्रांति किससे संबंधित है? तो रजत क्रांति जो है वे ऑप्शन बी यानी अंडा उत्पादन से संबंध रखती है। फिर आता है चौबीसवां क्वेश्चन कि भूरी क्रांति किससे संबंध रखती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भूरी क्रांति जो है वह उर्वरक उत्पादन से संबंध रखती है। फिर आता है हमारा कि नीली क्रांति जो है वो किससे संबंध रखती है?
तो नीली क्रांति है मत्स्य उत्पादन से। नेक्स्ट है हमारे पास, भारत में नीली क्रांति के जनक पूछा गया है कि भारत में नीली क्रांति के जनक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी अरुण कृष्णन को नीली क्रांति के जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नीली क्रांति का जनक ये हो गया है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन कि श्वेत क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो ये तो आप सभी को पता ही है, सिंपल सा क्वेश्चन है कि श्वेत क्रांति जो है वो किससे संबंधित है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, दुग्ध क्रांति से, दुग्ध उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में पूछा गया है कि श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, तो वो है option A doctor Verghese Kurien इस राइट आंसर, यानी श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि जो हरित क्रांति है वो किससे संबंधित है? वो है ऑप्शन डी, यानी खाद्यान्न उत्पादन से। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी एम एस स्वामीनाथन को जो है वो भारत में हरित क्रांति के जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में हरित क्रांति का पिता। अब पूछा है आपसे वर्ल्ड में हरित क्रांति के पिता, अभी पूछा गया था पीछे इंडिया में जो है वो हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, वो है स्वामी एम एस नाथन, और जो वर्ल्ड में है वो है Norman Borlaug. Option B is right answer. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कि काली क्रांति जो वो किससे संबंध रखती है? काली क्रांति इज रिलेटेड टू पेट्रोलियम उत्पादन। काली क्रांति जो है वो पेट्रोलियम उत्पादन से संबंध रखती है। फिर आता है कि सेफ्रॉन क्रांति, कौन सी सेफ्रॉन क्रांति जो वो किससे संबंधित है? तो वो है ऑप्शन ए, जो है वो केसर उत्पादन से। और भारत में जो है वह एकमात्र केसर उत्पादन राज्य है, वो है जम्मू कश्मीर। लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि नासिक किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो नासिक जो है वो ऑप्शन डी यानी प्याज के उत्पादन के लिए संबंधित है। तो ये थे हमारे आज के जो revolution से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तथा लाइक और हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर शेयर कर सकते हैं। Thank you.